क्या आपने कभी एक ऐसी चिडिया का गोसला देखा है जो कि हम इंसानों के घर की तरह अपना गोसला जमीन पर बनाती है और उस गोसले को सदाने के लिए वो अपने गोसले के आसपास रंग बरंगे फलफूल भी रखती है और क्या आपने कभी उस चिडिया के गोसले को या कि 10 ऐसी चिडियों के गोसलों के बारे में बता हुआ जिन्हें देखने के बाद आप भी चौक जाओगे तो गाइस वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि आज किस वीडियो में आप सबी खुब बहुत ज्यादा मज़े आने वाले हैं तो चलिए स्टार्ड करते ह हम अपनी आज की इस वीडियो को टॉप 10 मोस्ट अमेजिंग नेस्ट विल्ड वाई बर्ड गाइस इस वीडियो को स्पॉंसर किया है कोईन स्विच को भी रैप ने जो कि इंडिया का सबसे बेस्ट क्रिप्टो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है नंबर 10 पर है कॉमन टेलर इस पैरो जैसा दिखने वाला ये पक्ची जादतर हरी भरी जगाओं जैसे जंगल गार्डन के आसपास ही पाये जाता है ये पक्ची अपना गोसला कोई नॉर्मल वर्ड की तरह नहीं बनाते जैसे पेडों पर लकणियों को एकटा करना ये टेलर वर्ड अपना गोसला पे पर अपनी चोट से छेद कर देती है उसके बाद उन्हें स्पाइडर सिल्क से सिल देती है उसके बाद ये अपने गोसले के अंदर मुलायम सिल्क रखती है जिससे की गोसला अंदर से स्मूध रहे और इनका गोसला एक कोन की तरह दिखाई देता है इस चिडिया की ये कलाक पत्तों को सिलकर घुसला बनाने की बजा से इस पक्षी का नाम। होगी कि इस घुसले को कोई फीमेल वर्ड नहीं बलकि मेल वर्ड बनाता है। ये पक्षी अपना घोसला बनाने के लिए घास की लंबी पत्तियों का इस्तेमाल करता है। जब male viewer bird घोसले का basic structure बना लेता है। तब female bird उसे चेक करने आती है और फिर अगर वो उसे सही लगा तो ही वो male bird के साथ आगे का घोसला बनाने में मदद करती है। इनके घोसला बनाने की प्रोसेस अगस्त में सुरू होती है और फरवरी आते आते वो इससे पूरा कर लेते हैं। इनका घोसला बाटर प्रूफ होने के साथ साथ ही वो पक्षियों को आधी तूफान से भी बचा लेता है। नमबर एट पर है पेटागोनियन सीबर्ड ये एक ऐसा सीबर्ड है जो कि कैलिपोर्निया के आईलेंड पर पाया जाता है। इन्हें सीबर्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये अपनी ज्यादातर लाइफ पानी के आसपास ही बिताते हैं। अलांकि मैक्सिको के जंगलों में भी ये आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन जब इनका ब्रीडिंग सीजन आता है तो ये पक्षी एक जूट हो जाते हैं और ये आईलेंड की ओर आने लगते हैं। जब ये ब्रीडिंग कर रही होते हैं तो भी ये हमेशक कॉलोनी में ही आते हैं जिससे इनकी संख्या लाखों में हो जाती है। तब ये सब अपने-अपने रास्ते चले जाते हैं। जब ये पक्षी एक साथ होते हैं तो ये नजारा बाकाई में देखने लायव होता है। बनाई हुए गोसले में बच्चों को पालने में सफल हो जाते हैं तो ये उसी घोसले को हर साल बढ़ाते रहते हैं दूसरे पक्छीओं की तरह हर साल कोई नया गोसला नहीं बनाते हैं जिससे की एगल का पूरा परिवार बहां रह सके फ्लोरीडा में एक एगल दोरा बनाया गया घोसला दुनिया का सबसे बड़ा घोसला था जिसका बजन लगभग 2000 किलो थक था जो की सुनने में भी आपको बहुत ज्यादा लग रहा होगा गाइस आज कुछ basic facts के बारे में बात करते हैं आप में से बहुत सारे लोगों ने cryptocurrency या bitcoin के बारे में तो जरूर सुना ही होगा लेकिन एक fact ये भी है कि कुछ लोगों को इसका कोई idea नहीं और वो figure out भी नहीं कर पाते सही investment opportunity या invest करने का safe and secure option आज मैं आपको ऐसे ही एक safe and secure application के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है coin switch kubir app जो की सबसे अच्छा और सबसे तेज crypto trading platform है इसमें आप 100 रुपए से investment start कर सकते है और इस app का interface बहुत easy है जिसमें आप अपने पैसे जब चाहें तब बिड्रो कर सकते है और इस app में आप 24 by 7 trading कर सकते है और इसी के साथ ही साथ आपको 24 by 7 coin switch kubir app की तरफ से support भी मिलता है तो अभी description में दिया गए link पर क्लिक करके download करो coin switch kubir app को जिसे आपको अभी download करने पर मिलेंगे 50 रुपए के free bitcoin और ये app इंडिया का सबसे ट्रस्ट वर्दी crypto trading app है नमबर 6 पर है woodpacker आपने अब तक बहुत से अलग-अलग पक्ची देखे होंगे लेकिन woodpacker जैसा पक्ची सायद ही आपने पहले कभी देखा होगा आप मेंसे बहुत सारे लोग इस पक्ची के बारे में ये तो जानते ही होंगे कि ये पक्ची हर समय लकडी पर अपनी चोच मारता रहता है लेकिन ये ऐसा क्यों करता है क्योंकि इनका ऐसा करना इनकी life के लिए बहुती जादा important होता है इनके लकडी पर चोच मारने के बहुत से कारण होते हैं जैसे कि पेड़ों में अपने लिए खाना ढूंडना क्योंकि कुछ सुके पेड़ों के अंदर कीड़े रहते हैं जिनें खाकर ये अपना पेड़ भरते हैं और किसी दूसरी female woodpacker को अपनी ओर attract करना या फिर अपना नया गोशला बनाने के लिए ये ऐसे ही पेड़ों में चोच मारते हैं ये पक्षी जादा तर अपना गोशला उनी पेड़ों पर बनाते हैं जो पेड़ पूरी तरह से सूक चुके होते हैं या फिर थोड़े गले हुए होते हैं अगर woodpacker किसी भी पेड़ पर छोटे छोटे होल बना रहा है तो वो उस समय अपने लिए खाना ढूंड रहा होता है लेकिन जब ये अपना गोशला बना रहे होते हैं तो ये एक ही बड़ा सा होल बनाते हैं और बहुत ही तेजी से आवाज करते हैं जिससे कि दूसरे पक्षीयों को बता चल सके कि ये अपने लिए घुसला बना रहे हैं जिससे उसमें और कोई दूसरा पक्षी अपना गोसला ना बना ले नमबर 5 पर है हमिंग बर्ड हमिंग बर्ड का घुसला देखने में एक छोटे से कप की तरह होता है जिसे फीमेल हमिंग बर्ड दिन भर में कई घंटों काम करके बहुत मेहनत से बनाती है इस घुसले को बनाने के लिए हमिंग वर्ड को 5-7 दिन लगते हैं जमिन से 3-7 फिट की उचाई पर इस घुसले को पेडों की पतली डाली पर रेसम और स्पैडर सिल्क से बनाया जाता है घुसला पूरा होने के बाद हमिंग वर्ड इस घुसले को बहार से हरी पत्तियों से ढख देती है जिससे कि ये पेड़ पर किसी भी सिकारी पक्षी को दिखाई ना दे इस पक्षी का घुसला बहुत ही जादा मुलायम होता है और इस बर्ड के घुसले की एक सबसे इंट्रेस्टिंग बात है कि ये घुसला स्ट्रैचिवल यानि की Elastic जैसा होता है जो की ऐसा घुसला है जिसमें इसके बच्चे जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं बैसे बैसे हमिंग बर्ड इस घोषले को स्ट्रेच करती जाती है जिससे की हमिंग बर्ड के बच्चे इस घोषले में अच्छे से रहें नमबर 4 पर है ग्रेट हॉरन बिल होरन बिल देखने में बहुती खूबसूरत और एट्रेक्टिव पक्षी होता है और जिसकी चोच काफी लंबी और घुमावदार होती है ये पक्षी अपना घुसला बनाने के लिए पेड का खोकला हिस्ता इस्तिमाल करता है जिसमें आसानी से ये छेद करके अपना घुसला बना सके इस पक्षी के घुसले में एक सबसे इंटरस्टिंग बात होती है कि इसका घुसला पूरी तरह से बंदो होता है मतलब कि इस घुसले में ना तो कोई अंदर जा सकता है और ना ही कोई इससे बाहर निकल सकता है इस घुसले में अंदर सिर्फ हवा जाने के लिए और खाना देने के लिए एक छोटे से होल को छोड़ा जाता है इस घुसले में अंडे देते समय फिमिल हॉर्न बिल अंदर ही बंद रहती है ये फिमिल हॉर्न बिल घुसले से तब तक बाहर नहीं निकलती जब तक कि इसके बच्चे काबिल ना हो जाएं इस दोरान लगभग तीन महीने तक फिमिल हॉर्न बिल अंदर घुसले में ही बंद इसी बजा से इनकी प्रदाती धीरे धीरे लुप्त होती जा रही है अब आप सोच रहे होंगे कि बच्चे बड़े होने के बाद घुसले से बाहर कैसे निकलते होंगे तो ये बाद अपने घुसले को पूरी तरह से बंद करने के लिए एक साइड से मिट्टी लगा देते हैं और तीन महीने के बाद जब फीमेर होर्न बिल को इससे बाहर निकलना होता है तो वो इस घुसले के साइड में लगे मिट्टी को अपनी चोच से तोड़ देती है जिससे ये और इसके बच्चे से बाहर आ जाते हैं इस बर्ड का नाम सोचीवल वीवर वर्ड इसलिए रखा गया क्योंकि ये बक्ची जुन्ड में अपना घुसला बनाते हैं और एक बड़े से घुसले में लगभग 5 से लेकर 100 होल्स तक होते हैं जिसमें 10 से लेकर 400 तक ये वर्ड रह सकती हैं ये अपना घुसला पेड की उ वर्ट्स की संक्या कितनी जादा होगी और अगर फेल जादा बढ़ा हो तो फिर इनकी घुसलों की संक्या भी जादा बढ़ जाती है और ये पक्षी सालों तक एक ही घुसले का इस्तिमाल करते हैं जो कि ये बर्ड हर बार अपने घुसले को बढ़ा करती जाती हैं कई बार द सारीके के घोसले को पहले कभी देखा होगा तो इसी बात पर वीडियो पे एक लाइक तो बनता है नमबर रूबर है इंजिनियर बर्ड ये बक्षी मुख्य तोर पर साउथ अफरीका में पाये जाते हैं इस बर्ड के घोसला बनाने की टेकनिक को देखकर आप भी दंग रहे जाएंगे इंजिनियर बर्ड का असली नाम रूफस होर्नर है जो अर्जेंटीना का राष्क्रिय पक्षी है ये पक्षी कीचड और घास की छोड़े छोड़े तिनकों से अपना घोसला बनाता है और ये घोसला मिट्टी का होने के कारण बहुत ही मजबूत भी होता है इस आतर सिकारी पक्षी इस घोसले के अंदर नहीं घोस पाते हैं एक बार घोसले का इस्तिमाल हो जाने के बाद ये पक्षी उस घोसले को छोड़ देता है जिसके बाद दूसरा कोई पक्षी इस घोसले में आतर रहने लगता है तो गैस फैनली अब बात करते हैं नंबर वन ब बोबर बर्ड गाइज अभी तक मैंने आपको जितने भी बर्ड के घोसलों के बारे में बताया उन सभी से ज्यादा अमेजिंग नेस्ट इस बोबर बर्ड का होता है क्योंकि ये अपने घोसले को इंसानों के घर की तरहे जमीन पर बनाती है और इसके दुवारा बनाये गया ये घोसला एक जोपड़ी की तरहे दिखाई देता है और ये बर्ड अपने घर को सजाने के लिए इसे जो भी रंग बिरंगी चीज दिखाई देती है उन्हें ये अपने घोसलों में ले आती है जिससे कि ये बर्ड अपने घर को सजा सके अब तक आपने कभी ऐसी बर्ड क एक्षूला देखा है ? यह मुझे नीचे कमेंड करके जरूर बताना है आज के लिए वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना शेर कर लेना अपने फ्रेंग्स और फैमिली के साथ जिससे के उन्हें भी दुनिया के दस ऐसे बर्ड्स के गोसलों के बारे में पता चल सके और आप में से बहुत सारे लोग वीडियो के साथ अच्छा के लिए बुट पाए